स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब के चैनल वाट विल हैपन नेक्स फे फ्रिंट जैसा कि आप लोग मेरे पीछे देख रहे होंगे आज के इस वीडियो पे हम लोग डिसकस करने वाले हैं आदेशात्मक सडग चेन को और एक खास बात आप लोग देख रहे होंगे कि जितने भी चेन है उनके नीचे जो इनके उत्तर हैं मैंने उन उत्तरों को इस ब्लैक टेप से ढग दिया है मैं इस वीडियो पे देखना चाता हूँ कि कितने ऐसे सिंबल्स हैं जिनके उत्तर आप लोगों को पता है चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और एक एक करके मैं आप लोगों को टाइम देता रहूंगा और आप उसके बाद मैं इस ब्लैक टेप को हटाता रहूंगा और देखते हैं कि इतने सारे चिन में से कितने चिन का उत्तर आप लोग सही देख पाते हैं चलिए फ्रेंड्न्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहुत सारे sign है एक एक करके randomly कोई भी हम लोग signal को उठाते हैं सबसे पहले आप लोग मुझे बता दीजे इस symbol का क्या मतलब है ट्राफिक का यह symbol आप लोगों को क्या बताता है ठीक है सोच लिए आप लोगों ने चलिए मैं आप लोगों को इस प्रश्ण का उत्तर बता देता हूं फ्रेंड ट्राफिक का यह सिंबल बताता है गाड़ी खड़ी करना मना है मतलब नो पार्किंग को बताता है ठीक है ट्राफिक का यह सिंबल क्या बताता है नो पार्किंग को इसका प्रस्निका सही उत्तर बता देता हो चौडाई elaborate का मद्थाइध सीमा इसके बड़ुग के बारें आप लोग देख रहे होंगे न यहां पर अफूर ट्लूरत बतार है और मिakers न क्मेस से सब्सक्मिदस के बारे में살 मेलेद 것으로 प्रट बोगों यसे बहुत इसलिंदी सकते यह बताता है उच्छा चलिए पर यह मैं आप लोगों को इस संबल का सही उत्तर बता देता हूँ ठीक है चलिए इसे अगर मैं discuss करू तो ट्राफिक के यह symbol आप लोगों को जनरली कहां पर मिलेंगे मालूम है रोड पर जहां पर आप लोगों के tunnel होते हैं ना tunnel ठीक है road पर tunnel होते हैं ना आप लोगों ने देखा होगा तो tunnel के पास आप लोगों को यह symbols मिलते हैं यार अगर suppose करो tunnel की चोड़ाई 2 मीटर से कम है और आपकी गाड़ी की चोड़ाई 2 मीटर से जादा है तो आप लोग उस tunnel पे जाए नहीं सकते हो वोफुली सभी लोगों ने इसका सही उतर दे दिया होगा जी हम फ्रेंड इसका सही उतर है साइकिल निशेद मतलब इस जगह पर जहां पर आप लोगों को ट्राफिक का यह सिंबल दिखता है वहां पर आप लोग साइकिल लेकर उस पर्टिकुलर रोड पर एंटर नहीं कर सक हैं ट्राफिक का यह सिंबल क्या बताता है उसके बहुत ही सिंपल है क्या बता रहा है यह एक आदमी आदमी पर क्रॉस लगा हुआ है मतलब जी आप सोच रहे हैं वहीं इसका उत्तर है पैदल यात्री निशेद मतलब बहुत सारे ऐसे रोड़ जोते हैं जहां पर कि आप साइकिल वाले अलाउड नहीं होते कहां पर अलाउड नहीं होते फ्लाइवर के ऊपर फ्लाइवर के ऊपर पैदल यात्री भी अलाउड नहीं होते और साइकिल वाले भी अलाउड नहीं होते तो फ्लाइवर के स्टार्टिंग पर ही आप लोगों को यह सिंबल दिख साइकिल लेकर आप लोग फ्लाइवर पर न जाए ओके फ्रेंट्स चलिए इससे बताइए आप लोग यह बहुत ही इंट्रेस्टिंग है देखता हूं कितने लोग इसका सही उत्तर बता सकते हैं इस प्रश्निक का सही उत्तर क्या होगा चलिए मैं आप लोगों को सही उत्तर तहुं यह एक पी है कि यह रोड इस रोड निकल कि कोशिश कर रहा हैём मतलब इसे करने की कोशिक कर रहे है और उस पह क्रोश कर रहे हैं मतलब आप्पोर्टेक्ग ऑलाऊड अच्छा चलिय है आप लोग मुझे यह बताए कि फ्राफिक का यह सिम भल क्या बताता है यह वाला सिंबल बहुत ही इंपॉर्टेंट सिंबल है यह चलिए मैं आप लोगों को इसका उत्तर बता देता हूं इसका उत्तर है रोक समापती चेहन ठीक है रोक समापती चेहन से मतलब क्या है मेरा आप लोगों नहीं देखा होगा आप लोग फ्लाइओवर पे जब सकते हो आप लोग मैकसिमम हवी गाड़ी 40 की से मोटर साइकिल 30 की ऐसी स्पीड लिमिट लिखी होती है तो जब आप लोग फ्लाइओवर से नीचे उतर रहे होते हैं तो वहां पर यह सिंबल लगा होता है इसका मतलब स्पीड पर जो रोक लगी हुई थी स्पीड पर जो र फिरत अब मुझे बता दीज आप लोग इसका मतलब क्या होता है ट्राफिक का यह इसंबल आप लोगों को क्या बता रहा है ठीक है बहुत से पले सभी लोगोंने बताई दिया और यह सिंबल हमें बताता है प्रवीष निशेद quarantine फिरता मतलब आप लोग इस रोट पर एंट सब भेवाई एक शार यह उत्तर क्या होगा इस प्रश् listening का सही उत्र में आप लोगों को दिखा देता हूं फिर मैं आप लोगों को समझाओं गावर एक तो गाली रोकना व है needed खड़ा करना दोनों मना है मतलब आप लोग अगर आप लोगों को रोड पर ट्राफिक का ये सिंबल देखता है न तो उस पर्टिकुलर रोड पर आप लोग गाड़ि रोग भी नहीं सकते हो पार्फ करना तो अलग बात है इसका मतलब क्या है वहाँ पर आप लोग पार्क नहीं कर सकते इसका मतलब क्या है आप लोग गाड़ी वहाँ पर रोख ही नहीं सकते तो पार्क कैसे करोगे ठीक है आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे जगह पर जैसे सपोस्ट करो आप किसी जंगल वाले रोड से जा रहे हो टिके जंगल वाले रोड से जारे हैं Oh और सप्पोस्ट करो उस जंगल वाले रोड पे हांती लोग बहुत है ऐप लोगोंने सूना भी वहगा हती लोग सारे इंसिदें तोड़ पर और सब लोगों को और पर पर प्रहली Yuan नहीं हो तो आप लोगों को पता नहीं है कि यहां पर क्या होता है क्या नहीं होता तो इसलिए वहां पर यह शिraटार अकिस्टाइब शोठाएब नहीं गतिक्ताइब इतरधी कि वाती सिंप्पल डेटा थे चल्या वैब लोगों क какую तर दिखा देतां जिया आप लोगों का बताता है सीमा को चले यह तो है। उत्हों मैं किसीमा कई कि पचास से ऊपर आप लोग नहीं चला सकते हो ठीक है ओके फ्रेंग्स चलिए यह बता दीजिए यह क्या है राफिक का यह सिंबल क्या बता रहा है आप लोगों को चलिए मैं आप लोगों को पहले उत्तर दिखा देता हूं फिर बताता हूं यह देखे ठेला गाड़ी निशेद है आप लोग देख रहे होंगे न एक आदमी ठेला लेकर चल रहा है तो बहुत सारे जगह पर ठेला लेकर अंदर रोड पर जाना मना होता है तो वहां पर यह सिंबल दिखाई दिया जाता है ठेला गाड़ी निशेद है यह क्या बता रहा आप लोगों को यह भी बहुत सिंपल है सब लोगों ने सोच लिया होगा ठीक है पहले उत्तर दिखा देते हैं उसके बाद इसके उपर दिसकेशन करेंगे देखिए सभी मोटर वाहन निशेद आप लोग देख रहे होंगे ना बाइक है कार है और सब पर क्रॉस कर रहा है मतलब मोटर वाहन लेकर आप लोग उस रोड पर जा नहीं सकते हो ठीक है अच्छा चलिए इसे बता दीजे यह तीनों एक ही साथ है बहुत कर शृष्टा आधे चलते हैं और चलिए यह बताएं मुझे यह दो है यह कर बताता कि आप लोगों को पहले उत्तर दिखा देतों이면 ये बताता है आप लोगों का वह सिमा इसका मतलब है कि आप लोगों की हाड़ी के साथ कितना वेट हो सकता है है अलौर ठीक है तो ये पां ती किसे डिनोट कर रहा है टन को पांच टन वेट बता रहा है मैक्सिमम अलाउड वेट कितना है पांच टन है ठीक है अगर पांच टन से जादा है आप लोगों की गाड़ी पे वजन तो आप लोग उस रोड पर जान नहीं सकते हो अगर जाओगे तो पनिल्टी पड़ेगी अच्छा ये क्या बता रहा है ट्राफिक का ये साइन क्या बता रहा है ये भी सिंबल है देखे ये क्या है गाड़ी का एक्सल है गाड़ी का एक्सल है ये बता रहा है कि गाड़ी के एक्सल पे मतलब गाड़ी पे जो वजन आप लोगों ने डाला हुआ है वो कितना हो सकता से maximum to maximum चाट टन हो सकता है ठीक है एक्सल पर मतलब गाड़ी पर जो लोड लिमेट है वो कितने की है चाट टन की है ओहो मैंने पहले ही बता दिया मैंने आप लोगों से तो पूचा ही नहीं देखे एक्सल बार सीमा बता रहा है यह आप लोगों को ठीक है पर देखो सपोस्स करो यह पाहड़ है और पहाड़ पर एकदम से शाप टन है एक दम शाप टन है ठीक है और इस टरन पर मैक्सिमम 8 मीटर की गाड़ी ही तरन ले सकती है और अगर आप उस पर दिस से वह पर दिस्टाब हो जायेगा ठीक है ओके फृरेंट चलिए आप़ लोग मुझे बता दीजे इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है नहीं इससे पहले आप लोग मुझे यह बताईए पहले यह बताईए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है चलिए मैं आप लोगों को प्रश्न का उत्तर दिखा देता हूं दाइना एक तरफा ठीक है आप लोग देख रहे होंगे यह क्या आप लोगों का यह आप लोगों का राइट हंडसाइड है है यह alltså साइड वाले को क्रॉस कर रखा है मतलब बाई तरफ आप लोग नहीं जा सकते तो दाइना एक तरफवा राइट है कि तरफ वन वे रोड़ है ठीक है यह क्या बता रहा है अब यह मैंने बता दिया तो यह तो आप सब को पता चल गया होगा जी हां जो आप सोच हो बिल्कुल रहे हमाले को क्रॉस कर रखा है तो यह होगा टरफ हो इस वह पता दीजे यह बहुत ही सिंपल है क्या बता रहे हैं यह जो आप सोच है वही है देखे वहनों का अना-जाना निशेद है का стать बता चला है यह राइट है यह सकते उसका मतलब गाड़ी ले करी आप हो और आप होगो नहीं बजा सक्ते हो जाना हैं। बहुत ही सिंपल था ओके फ्रेंट्स चलिए आप लोग अब इन दोनों को डिसकस करते हैं ठीक है इसका क्या होगा फ्रेंड्स सही आंसर अब तो आप लोग समझ क्या होंगे ना कैसे इन प्रश्णों को सॉल्व करना है आप लोगोंने देखे मैं उत्तर दिखा देता हूं आ मतलब दाय मुडना मना है देखे यहां से यह और उससे हमने क्रॉस कर दिया मतलब दाय मूडना मना है इस पर देखे यह क्या है चलिए पहले आप लोगोंना होगा उत्तर दिखा देता हूं उसके बाद तरफर आनमाद की तरफ यह मुढ रहा है मना है ठीक है अच्छा यह बता रहा है आप लोगों का यह भी बहुत सिंपल आप लोगों को देखोए जो आप इस का उप्रॉप्तर है यह देख लीजिए un ez-स नृट आफ बाहे और यह बहुख लिए बगल वाला देख लीजे यह भी बहुत सिंपल है जी हां जो आप सोच रहे हो वही इसका उत्तर है यह देख लीजे टांगा मना है दिख रहे हैं आपको टांगा गाड़ी यह टांगा गाड़ी पे क्रॉस कर रहा है मतलब इस पर्टिकुलर रोड पे आप लोग टांगा मना है देख रहे हो ना यह सीधा आगे जा रहा था और उसी पर मुढ़ने की कोशिश कर रहा है तो वापस मुढ़ना मना है फ्लाइओवर पे होता है यह सिंबल आप लोगों का क्योंकि फ्लाइओवर पे एक बार आप लोग चड़ गए तो वहां पर आप लोग यू टन ल मतलब सिंपल रुखिये तिक है यह शेप अपके लिए ठीक है अच्छा यह गिव्वे मतलब रास्ता दीजिए देखें यह क्या मार्क दे और यह क्या बता रहा है आप लोगों का यह भी सिंपल है क्या बता रहा यह एक रेड के अंदर एक वाइट नेगेटिव साइन यह आप लोगों का प्रवेश निशेद है मतलब एंट्री आप लोग उस रोड पर नहीं कर सकते हो तो फ्रेंग्स आज के इस वीडियो पर हम लोगों ने आप लोगों के साथ आदेशात्मत चीहन डिसकस किये सड़क के चीहन डिसकस करें एंड होफुली आप लोगों ने बहुत यूट्यूब के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमारे यूट्यूब के चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन पका से दबा दीजे और हो सके तो इन वीडियो को अपने सारे फ्रेंड लोगों के साथ भी पक आते रहते हैं तो आप लोगों का सयोग भी हम लोगों को चाहिए हो सके तो अपने फेस्बूक ग्रूप पे वाटसेप पे जहां भी आप लोग शेर कर सकें वहां पर इन वीडियो को पक्का से शेर कीजेगा धन्यवाद